हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में है। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं सुपर एट का मुकाबला जो कि USA vs South Africa के बीच में। आप लोगों को ये मुकाबला 19 जून को रात साढ़े आठ बजे अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ दिख जाएगा। अब देखो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल रहने वाली है। यूएसए टीम के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि ये लोग यहाँ पे ग्रुप ए से क्वालिफाई करके आ रहे हैं इंडियन टीम के साथ। पाकिस्तान टीम को इन लोगों ने बाहर किया। एक प्रॉपर देखा जाए तो क्रिकेटिंग टीम भी नहीं है इनके तरफ से। चार इंडिया के खिलाड़ी खेलते हैं, दो काले खिलाड़ी खेलते हैं, चार गोरे खिलाड़ी खेलते हैं, तो टोटल वर्ल्ड के आठ दस ग्यारह खिलाड़ी मिला के ये इन लोगों ने एक टीम बनाया जिसका नाम रखा यूएसए। और इस टीम ने क्या परफॉर्मेंस किया है, अब तो लगता नहीं है कि इन लोगों ने सिर्फ मतलब कि वर्ल्ड कप को होस्ट किया है, अब तो ये मतलब प्रमुख कैंडिडेट लग रहे हैं कि मतलब वर्ल्ड कप जीतने ही अब ये लोग आए हैं। मोटिव ही पूरा चेंज हो गया है, यूएसए वालों की पूरी मेंटेलिटी चेंज हो गई है। और यही कहा जाता है, लाइफ में भी यही कहा जाता है कि मेंटेलिटी का ही ज़िंदगी खेल होता है, जैसा आप सोचते हो आप वैसा ही आपको फल मिलता है। तो यूएसए के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला रहने वाला है। वैसे देखो South Africa team on paper मजबूत रहने वाली है, 90% चांसेस है कि साउथ अफ्रीका टीम ही इस मैच को विन करे। लेकिन ये सेम चीज़ 10 दिन पहले जब यूएसए पाकिस्तान का मैच हुआ था तो लोग पाकिस्तान के हित में भी कह रहे थे। तो यूएसए को अंडर एस्टिमेट बिल्कुल नहीं करना है, उलट फेर बिल्कुल कर सकती है यूएसए की टीम। तो यूएसए के तरफ से ऐसे कोई खिलाड़ी हैं जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, अपने टीम में ज़रूर ट्राई करिएगा। वैसे देखो चांसेस है कि साउथ अफ्रीका टीम ही मैच को विन करे, लेकिन कहीं अगर उलट फेर हो जाता है तो वो कौन से यूएसए के खिलाड़ी हैं जो कि आप लोगों को उलट फेर करने वाले हैं, ठीक है। अब देखो पिछले मैच में लाइनअप क्या थी, मैं पहले चीज़ें समझा रहा हूँ, आप लोग चीज़ें समझो क्योंकि आपको भी मालूम है सारे लोग कॉमन टीम बनाएंगे, पांच बॉलर साउथ अफ्रीका के उठा लेंगे, टॉप थ्री बैटर उठा लेंगे। तो ये टेक्निक तो आप लोगों को भी मालूम है, इसमें ज़्यादा स्टैट्स रिकॉर्ड कोई मैटर करता नहीं है, लेकिन चीज़ें समझो हो क्या सकता है गेम में। पहले देखोगे यहाँ पे यूएसए टीम की प्लेइंग इलेवन है, यहाँ पे साउथ अफ्रीका टीम की प्लेइंग इलेवन है। अब यूएसए की तरफ से जैसे मैंने कहा वर्ल्ड क्रिकेट मिल के इनके तरफ से क्रिकेट खेला जा रहा है, जहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे एच सिंह इंडिया के खिलाड़ी हैं, कोरी एंडरसन न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, ए जोन्स बारबाडोस वेस्ट इंडीज़ से आते हैं। तो वर्ल्ड इलेवन इनकी टीम है, अली खान पाकिस्तान से आते हैं। और वर्ल्ड इलेवन क्या इलेवन इन लोगों ने बनाया है भाई। अब देखो यूएसए के पास ना खोने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन पाने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि यूएसए की टीम, बहुत सारे लोग तो ये भी कह रहे हैं कि तुक्के से क्वालिफाई कर गई है पाक टीम को हरा के। तो अगर तुक्के से खैर क्वालिफाई कर भी गई है और यहाँ पे ये लोग हार भी जाते हैं साउथ अफ्रीका टीम से, तो कोई बहुत बड़ा इन लोगों को आ, मतलब शॉकिंग चीज़ है नहीं, क्योंकि साउथ अफ्रीका टीम वैसे भी भाई बहुत मजबूत है, ठीक है। लेकिन अगर यूएसए ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया, जो कि हो सकता है, अगर 90% साउथ अफ्रीका के जीतने के चांसेस है तो कहीं ना कहीं 10% तो भाई यूएसए के भी चांसेस बन रहे हैं। तो अगर उन्हीं 10% में विन प्रिडिक्शन अगर ये हो जाता है तो फिर यूएसए वाले और भी बहुत बड़े स्तर पे अपना नाम बनाने वाले हैं वर्ल्ड क्रिकेट में। तो टीम किस प्रकार बनानी है पहले आप लोगों को ये समझना है, ठीक है। तो मैच तो वैसे काफ़ी हद तक टॉस पे डिपेंड करने वाला है। अब देखो स्मॉल लीग की टीम मैं आप लोगों को बताऊंगा, ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन किस प्रकार ट्राई करना है ये आप लोगों को वीडियो में समझाऊंगा। पहले देखते हैं थोड़ा सा यहाँ पे रिसेंट फॉर्म, और यूएसए पाँच में से तीन मैच विन किए, दो हारी है। साउथ अफ्रीका चार मैच विन किए, एक हारी है। अब मैच ये खेला कहाँ जाएगा तो West Indies Sir Vivian Richard stadium, the legend, इनके नाम पे ये नाम रखा गया सर विवियन रिचर्ड्स के नाम पे। गजब की ये खिलाड़ी थे अपने ज़माने में। बॉलिंग विकेट रहने वाली है जहां पे बैटर बॉलर दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन ज़्यादातर बॉलर्स ही बैटर के कंपेयर में बॉलर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो तेज़ गति के बॉलर हैं वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब देखो बारिश के भी आसार दिखाई जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मैच में आप लोगों को बारिश इंटरफेयर कर सकती है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। टी ट्वेंटी गेम है, लेकिन एवरेज स्कोर मात्र सौ रन बताया जा रहा है, जहां पे 120 गेंदों में आजकल तो 200 बनना भी कॉमन चीज़ है। आईपीएल में हम लोग क्या देख रहे थे, 250 260 ईजिली बन रहा था, हर मैच में लगभग बन रहा था, हर तीसरे चौथे मैच में, लेकिन यहाँ पे 100 रन एवरेज बताया जा रहा है, ठीक है। देखो थोड़ा सा आप लोगों को ग्राउंड के बारे में और बताना चाहूँगा। नॉर्थ नॉर्थ साउथ और साउंड वाला ये जो ग्राउंड है, रिसेंट अभी यहाँ पे इंग्लैंड और नामीबिया का I think match खेला गया था। हाँ देखो इंग्लैंड की टीम 122 बनाई थी, मैच बारिश की वजह से 10 ओवर का हुआ था। नामीबिया की टीम चौरासी रन मात्र बना पाई थी, ठीक है। इससे पहले थोड़ा सा और ऊपर आते हैं, यहाँ पे देखिएगा पूरी ओमान की टीम सैंतालीस बना के ऑल आउट हो गई, इंग्लैंड की टीम 50 रन दो विकेट के नुकसान पे बना के चेस की। जैसे कि देखो ओमान की टीम मानो कि इंग्लैंड के सामने खैर बहुत कमज़ोर टीम थी, लेकिन इंग्लैंड वालों को भी सैंतालीस रन बनाने के लिए दो विकेट खोना पड़ा, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो विकेट गिरता है। ऊपर आते हैं, नमीबिया ऑस्ट्रेलिया का मैच था, नमीबिया की टीम बहत्तर बनाती है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को रन चेज करने के लिए एक विकेट अपना खोना पड़ा था। फिर ऊपर आते हैं, और कोई मैच खेला गया है क्या, ओमान 150 रन बनाती है, सात विकेट खोती है। स्कॉटलैंड की टीम एक सौ तिरपन बना के जवाब में तीन विकेट गंवा के चेज कर जाती है। तो ये कुछ रिसेंट के मैचेस इस ग्राउंड पे हुए हैं। बॉलिंग विकेट रहने वाली है, बस आपको इतना ध्यान रखना है। पिछले पाँच मैचों में ग्यारह विकेट गिरे हैं, जहाँ पे छः विकेट पेसर्स व पाँच विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। तो बात कर, करते हैं हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से, टीम बनाना किस प्रकार से है। तो टॉस पे काफ़ी हद तक ये मैच डिपेंड करने वाला है। 90 percent South Africa team chances रखती है मैच को विन करने का, ठीक है दोस्त है, और 10 परसेंट यहाँ पे यूएसए की टीम मैच को विन करने के चांसेस रखती है। तो 10 परसेंट कम नहीं होता है, उसी 10 परसेंट में उलटफेर हो सकता है, लेकिन पहले हम लोग 90 वाला रेशियो ज़्यादा ध्यान में रखेंगे। अब अगर साउथ अफ्रीका की टीम सपोज फर्स्ट बैट करती है, स्मॉल लीग की टीम बता रहा हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, Reeza Hendricks, Quinton de Kock, Aiden Markram, इन तीनों को टॉप ऑर्डर से उठा लेना है। इनफैक्ट आप चाहो तो हेनरिच क्लासन को भी टीम में लेके चल सकते हो, ठीक है। ये टॉप फोर ले लेना फर्स्ट बैट में बता रहा हूँ। उसके बाद बॉलिंग जो जो चार ओवर की कंप्लीट करते हैं, Rabada, Nortje, Baartman, Tabraiz Shamsi.
मार्को जॉनसन। ये कॉमन टीम जो कि सारे अपोनेंट आप लोगों के बनाने वाले हैं, आप भी सेम टीम बना सकते हो, क्योंकि ज़्यादा अपने को बुद्धि मत लगाना आ, रहता है, ठीक है भाई। ज़्यादा छेड़छाड़ किया जाएगा गलत टीम बन जाएगी। तो ये कॉमन टीम है, कॉमन टीम आप सेम बना सकते हो, जहाँ पे पांच बॉलर जो कि ओवर कंप्लीट करेंगे, ये पांचों अपने आ, मतलब चार चार ओवर मिल के कंप्लीट करने वाले हैं। एक आध ओवर कटेगा तो मिल सकता है डेनमार्क हमको, खैर चांसेस कम है, यही पांच मुझको लगता है कि चार चार ओवर कंप्लीट करने चाहिए, ठीक है। अब अगर साउथ अफ्रीका की टीम फर्स्ट बैट करे तो हेनरिच क्लासन भी इंपॉर्टेंट। अगर मान लो पंद्रह ओवर तक ही अगर बैटिंग आती है, विकेट गिरेगा भाई, हेनरिच क्लासन आएंगे बैटिंग करने फर्स्ट बैट में, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर बीस पच्चीस गेंदे भी मिलता है तो आराम से बंदा पचास रन करके दे सकता है। तो अगर साउथ अफ्रीका की टीम फर्स्ट बैट करती है तो फिर देखो यूएसए के डेथ के बॉलर को अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करना, जो कि यहाँ से रहने वाले हैं सौरभ नेटवालकर। इनफैक्ट आप लोग चाहो तो इनको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, जिस प्रकार का ये खिलाड़ी है, पार्ट टाइम क्रिकेटर है, फुल टाइम ये जॉब करता है। आपको मालूम है ये लोग ऑफिस में काम करते हैं, छुट्टी मिलती है तो मैच खेलते हैं। इन्हों इनको मैंने देखा है यार ना लाइव मैच में, ये जब ड्रेसिंग रूम में बैठे रहते हैं ना तो I think laptop पे अपनी मीटिंग ज्वाइन करते हैं अपने ऑफिस का। तो आप इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो, एक टीम बस होस्ट नेशन होने के तहत इन लोगों को वर्ल्ड कप में मौका मिला था और इस प्रकार का परफॉर्मेंस करना वाकई में काबिल तारीफ़ है। अब देखो यहाँ पे नेटवालकर के साथ साथ आप चाहो तो अली खान को ले सकते हो, because दोनों डेथ में बॉलिंग करने वाले हैं। अब इस टीम में होगा कि अगर मान लो साउथ अफ्रीका की टीम बैटिंग विकेट तो नहीं है, वैसे बॉलिंग विकेट है, लेकिन फिर भी अगर मान लो साउथ अफ्रीका की टीम 180 160 अगर बनाती है और दो तीन विकेट गिराती है या चार पाँच विकेट भी गिराती है, तो अली खान नेटवालकर से मैं उम्मीद करके चल रहा हूँ कि डेथ में बॉलिंग ले मतलब विकेट ले सकते हैं और अपने को ये पॉइंट दे सकते हैं। जो लोग चाहें अली खान को, वैसे कम लोग ट्राई कर रहे हैं, वैसे देखो डेथ स्पेशलिस्ट बॉलर है, लेकिन इनका ओवर कट जा रहा है, तो इनको ड्रॉप करके कोरी एंडरसन को आप लोग टीम में ट्राई करके चल सकते हो। बाकी टेलर और एसवन सिवलिंग का भी विकल्प रहने वाला है। तो ये साउथ अफ्रीका की टीम जब फर्स्ट बैट करेगी तो आप ये कॉम्बिनेशन बना सकते हो। अब ऐसे कॉम्बिनेशन में साउथ अफ्रीका टीम अगर फर्स्ट बैट कर रही है तो आप क्विंटन डिकॉक देखो वैसे फॉर्म में नहीं है, लेकिन सीवीसी दे के चल सकते हो, या फिर साउथ अफ्रीका के ये जितने बॉलर हैं जो कि चार चार ओवर का स्पेल कंप्लीट करेंगे, आप इनमें अपना सीवीसी कर सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे कॉम्बो तैयार तैयार हो सकता है। वहीं अगर मान लो यूएसए की टीम फर्स्ट बैट करती है, फर्स्ट बैट करती है तो फिर तभी देखो कोरी एंडरसन को लेना पड़ेगा, कोरी एंडरसन को लेना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप लोग चाहो तो हेनरिच क्लासन को ड्रॉप कर सकते हो। मान लो यूएसए की टीम फर्स्ट बैट करते हुए ज़्यादा नहीं सौ एक सौ बीस बनाती है और अगर एक विकेट दो विकेट ही खो के साउथ अफ्रीका की टीम चेज कर लेती है, और हेनरिच क्लासन की अगर ऐसे सिचुएशन में बैटिंग आती भी है बोर्ड पे लेकिन ज़्यादा रन नहीं है, दस से पंद्रह रन है, तो इतना बना कि ये कोई ज़्यादा पॉइंट नहीं दे सकते हैं और wicket keeping Quinton de Kock कर रहे हैं, तो ऐसे में हेनरिच क्लासन को आप ड्रॉप करके एरन जोन्स को अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो और टेलर का भी यहाँ से आप लोगों के लिए एक विकल्प ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो फिर आप इस प्रकार का कुछ कॉम्बो अपनी टीम के लिए ट्राई करके चल सकते हो। साउथ अफ्रीका के बॉलर आप लोगों को लेके चलने ही चलना है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, बॉलर्स को ड्रॉप मत करना साउथ अफ्रीका के जो जो ओवर करेंगे। तो ये कॉम्बो बन के ट्राई तैयार हो जाएगा, क्योंकि मालूम है ना भाई एक स्ट्रॉन्ग टीम और एक वीक टीम खेलती है तो लोगों की कॉमन टीम बनती है, वहाँ पे सिर्फ एक खिलाड़ी आप लोगों को मैच विन या लॉस करवा सकता है। तो वो सिचुएशन मैंने बता दिया कब किस प्रकार से टीम बना के चलना है। तो फिलहाल मैं चेजिंग को ही लेते हुए साउथ अफ्रीका की टीम में मान के चल रहा हूँ कि सेकंड बैट करने आएगी। तो फिलहाल इसी टीम को मैं स्मॉल लीग के लिए फाइनल कर रहा हूँ और इस टीम में मेरे कैप्टन नोकिया रहने वाले हैं, वाइस कैप्टनसी देखो बैटमैन रबाडा का विकल्प है, दोनों डेथ में बॉलिंग करेंगे, या फिर तबरेज़ शम्सी, क्योंकि जो ये non test playing nation team होती है ना, ये स्पिन बॉलर बहुत मतलब ख़राब खेलती है। जैसे एडम जंपा को आप लोगों ने देखा चार विकेट निकाले, आदिल राशिद ने उस दिन चार विकेट निकाला, अभी परसों ईशोडी ने दो विकेट निकाला। तो आप तबरेज़ शम्सी को भी दे के चल सकते हो, मिस्ट्री स्पिनर है, कम से कम दो विकेट तो निकाल के दे ही सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज बैटमैन रबाडा का सेफ विकल्प है। तो captain Nortje vice captain batsman को मैं बना के चल रहा हूँ। और यहाँ पे नेटवालकर, अगर आप चाहो तो टेलर को ड्रॉप करके नेटवालकर ले सकते हो। अगर आपको लगता है टेलर बैटिंग से फ्लॉप होंगे, कुछ करेंगे नहीं, तो आप इनको हटा ही दीजिए और यहाँ से नेटवालकर ले लीजिए। इनफैक्ट कम से कम एक विकेट नेटवालकर निकाल के दे ही सकते हैं सेकेंड इनिंग में भी है। तो फिलहाल ये मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम बन के रेडी हो रही है। ज़्यादा आप लोगों को माथा पीछे नहीं करना, साउथ अफ्रीका की टीम में ही आ, मतलब टीम को ही फेवरेट मानते हुए आपको अपने कॉम्बो को ट्राई करना है। बाकी आफ्टर टॉस देखते हैं क्या कुछ चेंजेस होता है, क्योंकि आपको मालूम है, लोगों को मालूम है किस प्रकार की टीम इसमें बनाना है। सारे लोग कॉमन सी टीम बनाएंगे, लेकिन टॉस पे डिपेंड करने वाला मैटर क्या कुछ होता है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में telegram चैनल का लिंक है, वर्क ना करें तो सिंपली से Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। बाकी कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी। जो लोग यूट्यूब चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।